आज की जो प्रेस कॉन्फरेंस है वो देश भर में भारती जनता पार्टी किस तरह से सुने योजित धंग से प्रस्टचार कर रही है भारती जनता पार्टी किस तरह से संगटित प्रस्टचार कर रही है भारती जनता पार्टी इस देश की जनता को कैसे खुले हम लूट रही है उसके बारे में विस्तार से आपके सामने खुलासा करने के लिए प्रस्टचार कर रही है और यह लूट इस देश की जनता से बिजली के नाम पे की गड़ उस बिजली के नाम पे हाँ जिसको अर्विंद केजरिवाल जी ने दिल्ली की जनता को नीशिलं फ्री में उपलब तकराया इस पंजाब में हमारी सरकार 300 फ्री देती है डिली में हमारी सरकार फ्री फ्री देती है इस तरफ हाँ मारा जांटी श्र Coutht wait लूट का है तिन दहारे जंता का जेब काट दिये और कैसे काट दिये मार्च के महीने में 2024 के अंदर चुनाओ की आचार सहिंता लगने से पहले बोले चुनाओ होगा जो परिनाम आएंगे तो बाद में देखा जाएगा का रखश्य का पहले लूट का इंतजाम करें है हुआ है कि चुनाओ की आचार सहिंता लगने से पहले मार्च के महीने में owej है eighthaire 600 मेगावाट का तो तो विजली का कि प्लान्ट लगाने का विजली की सप्लाई करने व्हूटली की सप्लाई करने तेंडर जारी किया गया महारास्टा की सरकार के लिए कितने का 6600 मेगावाट और भारत के इतिहास में पहली बार आप लोग भी इसको पढ़के के रिसर्च करके जानकारी ले लीजिएगा जहां पर मिक्स टेंडर्ड निकाला हुआ है कि मुले हमें कोईलेस की विजली यानि कि थर्मल विजली और सोलर की विजली यानि कि सौरे उर्जा की विजली एक साथ चाहिए आमतोर पर क्या निकलता है कि सोलर विजली के लिए ठेका अलग निकलता है थर्मल की विजली के लिए ठेका अलग निकलता है यह क्या कह रहे हैं सोलर और थर्मल एक साथ चाहिए कितना चाहिए चे हजार चेसों मेगावाड़ तो हजार चौदा में सुप्रिम कोट में क्या कहा था मानी सरवोच्च न्याया ने कहा था देस में जो भी पिजली के धिके निकलेंगे उसमें प्रतियोगिता बढ़ाइए जिसके कारण जनता को सस्ती बिजली मिल सके किसने कहा भारत के संवेच चुरूब कब कहा जब भारत के प्रधान मंत्री महामानों का जन्व भारती राजनीती में आदर्णी नरेंद्र मोदी जी ने कि 2014 में जब इस देश में महामानों के रूप में चर्म लिया उसी समय सुप्रीम कोड में कहा कि यह महामानों इस देश में जितने भी बिजली के ठेक निकालना ऐसे निकालना जिसमें प्रतियोगिता बढ़े और जन्टा को सस्ती गई तो महामानों की डबल इंजम की सरकार महारास्वार तो महामानों ने कहा कोई कंप्रिशन न रहे सुप्रीम कोड का आदेस है तो हमने दो किना नहीं मारो सुप्रीम कोड का आदेस पूले 5000 मेगावाट शोला विजली चाहिए और 1600 मेगावाट अर्मगी प्रेंडर निकल गया जाहिसी बात है इतनी बड़ी विजली की सप्लाई इस देश में कौन दे सकता है आप रोगे मन में तो नाम चलना शुरू हो गया इतनी बड़ी विजली की सप्लाई महामानों के दोस्त के अलामा तो कोई दे नी सकता है दो तीन प्लेयर है इस देश में जो इसके लिए टेंडर करेंगे टेंडर कर दिया गया टेंडर कर दिया गया टेंडर अप्लाई हो गया टेंडर खुल गया और जब टेंडर खुल गया सितंबर के महीने में सितंबर के महीने में अभी जब टेंडर फुल गया तो लिल्डर भारत के प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी के सबसे करीबी दोस्त उनके मालिक उनके आपा अडानी को मिल गया अडानी को मिल गया पूरे देश्थ में सोलर बिजली थाइरुपे सरकारों को मिल रही है पोईले की बिजली दो रुपे थाइरुपे तीन रुपे उनिट सरकारों को मील रही है है कि लेकिन अड़ानी को शे हजार शेसो मेगा वाट टी बिजरी शार रुपए उनिट के दर से में यह एक रुपए की डगेती किसके चेब में डाली जाल तक यह एक रुपए कि लूट किसे की जा रही है महारस्टा की जंपा सब्सक्राइब माहरास्ट के लोगों ध्यान से सुनिये गा हिसाब लीजेगा एक चीज पर यह एक, रूपए प्रत-ईूनिट की लूट आपकी जेव से की जा रही है। अधानी अपने पास नहीं दे रहा है। मोदी जी अपने पास से नहीं दे रहे आप आप से लूटी जाएगी यह जो एक रुपए यूनित डेट रुपए यूनित में जिली जी तो मैं भूशना चाहता हूँ पच्छी साल के लिए महारास्ता की चंटा को अनानी को नरेंद्र मोगी जी सिंदे जी कैसे मिल गई देवेंदर फणनविस जी इसका जवाब महारास्ता की जर्णा के लिए और एक मोटे मोटे अनुमान के तहर अगर यह चेसो चेजार चेसो मेगा वाट की बिजली सप्लाई चार रुपए यूनित के दर से अगले पच् इस साल तक चलती रहे तो करीब करीब महारास्ता की जर्णा को एक लाख करोण रुपए का चुपा लगेगा एक लाख करोण रुपए की लूट महारास्ता की जर्णा की इससे भी मज़ेदार के साथ राजस्थान राजस्थान में मोधी जी के दोस्त अड़ानी को कहा गया भीया तैयारी कर लो ठेका निकलने जा रहा है बोले हुजूर क्या तैयारी करनी बोले हमारे साथ M.E.U. साइन करो एग्रिमेंट साइन करो बोले कितने का बोले ऐसा करें तुमारा जो धर्मल प्लांट है उसमें तो बत्तिस सो मेगावाट के लिए तुम अप्लाई कर दो एक्स्पेंशन जो थर्मल प्लांट है उससे बत्तिस सो मेगावाट बिजली के उत्पादन को बढ़ाने के लिए आप सरकार के सामने अप्लाई कर दो इसका इन्वार्मेंट क्लियरेंस और बाकी चीज़े वो कागजन पूड़ा करते रहेंगे आप फट्टीसों मेगावाट ऑजले और हुजूर क्या करना है उगले दूसरा मेवाट करो राजस्थान की सरकार के सामने क्या कि तो और सोलर प्रांट का आठ हजार मेगावाट का सोलर प्लांट का मेवाट कि कितना हो गया 11,100, 11,200 मेवाट, 8,000 सोल्च और 3,200 थर्वाट, 8,000 सौर उर्जा की बिजली 8,000 मेवाट, और 3,200 मेवाट फोली थर्वाट, तो तीन हजार दोसमेगावाड विल्ली जो उनके खुबल प्राइब चर रहे है अडानी के उसके एक्सपेंशन के लिए उन्हां को अधिक कितने सुनोजित संगेठिक भ्रस्टाचार कुष्टन के सभीजिए और एम्यू साइन कर दिया सोलर प्लांक लगाने के लिए सौर्य और उर्जाउत पादन के लिए आठ हजार में राजस्थान की सरपार जागी है उसमें अब टेंडर निकार ठीक उसी तरीके का टेंडर जो महराष्टा ने निकाला जो भारत के इतियास में पहले कभी नहीं हुआ है ठीक उसी तरे का टेंडर जिसमें 2014 के सुप्रीम कोर्ट के आदेश की धर्जियां उड़ाए गई किया आप बिजली के छेत्र में प्रतियोग्दा पैदा कीजिए जिससे जंता को सस्ती बिजली मिल सकें है ठीक उसी तरीके का टेंडर निकाला गया और कहा गया हमको सोलर की बिजली और थर्मल की बिजली एक साथ चाहिए प्रतिसत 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 अधिया गया है तैयारी हो चुकी है राजस्थान में भी ये ठेका किसी और तो नहीं धान मंत्री लेंदर हो गीजी के दोस्त अडामी को दी जाएगी और पच्चिस साल का एक इमेंट करके पच्चिस साल तक राजस्थान की जमता को भी दिल्ता जाएगा ये पहले से ही इस वागले में आगा कर देना चाहता हो वहां तो चारुपाई यून कि जो पूरा देश जानता है कि मैं तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं अब इस देश की जनता को तै करना पड़ेगा जो संगठित भरस्ट अचार आपके साथ किया जा रहा है जिस तरह से भारती जनता पार्टी अपने दोस्तों के साथ मिलकर देश को लूटने का काम कर रही है जिस तरह से प्रहानमंतिर नरेंद्र मोदी शिंदे के साथ मिलके भजनलाल के साथ मिलके महारास्ट्रा के अंद पच्छिस पच्छिस साल तर विजली के नाम पर जन्ता को लाखों करोन रूपए की उनके साथ लूतने की तैयारी कर चुके हैं इस पर कौन जवाब देगा इसके लिए जिम्यदार कौन है निसीधे कौप में सामने बिख्णा है अब राधी आपके सामने खड़ा है एक इसक और ही मुंसिब बना रहा है इन पर कोई EDCBI कोई भी इंकम टैक्स डिपार्टमेंट की चाहिए तो इसलिए यह मामला आपके संग्यार में लाना था इस देश की जनता को अब नड़ने करना पड़ेगा एक तरफ अरविंद के द्रिवाल है इक तरफ आम आदमी पार्टी है जो पिजली फ्री देती है एक तरफ भार्ती जनता पार्टी है जो पिजली के नाम पर भूड की पुणी शूदते है अभी आनिय सांसर्ट रंजे जी ने आपको बहुत बढ़िया तरीके से संखाया कि किस तरह टोनो स्टेट्स में जो टेंडर डॉक्यमेंट हैं जो टेलर मेड दिये गए अडानी को सुन करें अगर हम अपना घर बनाते हैं तो हमें हीट चाहिए होती हैं सेमेंट चाहिए होता बहुत सारी चीज़न चाहिए होती हैं हम देखते हैं कि कहां सबसे सस्ता माल हमें मिल रहा है और वहां से खरीद के हम घर बनाते हैं अब यह आप देखिए महराश्ट्रा में और राजिस्थान में डॉक्यमेंट ऐसे बनाए गए कि जाए सबसे महंगी सौर उर्जा हो चाह यह वो राजिस्थान के अंदर ही होना चाहिए आज की तारीक में जब पूरे देश में पावर ग्रेड हैं आप कहीं पे भी बिजली बनाके कहीं भी सप्लाइ कर सकते हैं हमारा उदेश यह होना चाहिए कि सबसे सस्ती बिजली हो और कंज्यूमर को फायदा हो ना कि यह फायदी कि देश में 200 यूनिटीट बिजली प्री है टो अरवेंद केजरिवाल जी का दिन रात यह प्रतन रहता है कि हमारा पैसा बचे मोदी जी का प्रद्न रहता है कि कैसे जो मोदी जी के BFF हैं बेस्प्रेंड अदानी उनकी जेब में हमारे खून पसीने की गाली कमाई पहुंचाई जा सकते है। टेंडर उसके अलग-अलग निकाले जाता है। इसके बाद उतने ही मेगावाट के लिए टेंडर निकाल दिया। तीन हजार दोसों मेगावाट थर्मल पावर चाहिए। उतने ही मेगावाट के एक्सपेंशन के लिए अप्लाई कर दिया। क्लियरेंस ले लिया। तो किसी एक आदमी के लिए याडानी के लिए आप कर रहे हैं। और डूसरी सर्दा आपने क्या लगा दी। जो कि अच्छी है मैं उसको बुरा नहीं मानते। आप करें इसी राज्य में वीजली का उत्पादन करने वाली कंपनी को ये टेंडर में अप्लाई करने का अधिकार है। आपको तो मालूँ मैं ना कि इतना वड़ा सोलर प्लांट सिर्फ अडा नहीं लगा रहा है। इतना वड़ा ठर्मल प्लांट सिर्फ अडानी के पास है कि और उसी राज्य में है। इसलिए अपने शर्ट लगा दी कि उसको ठेका मिल जाए। मेरा ये कहना नहीं है मेरा ये कहना है कि क्या आप इसके आधार का मानी सर्वोच न्यायाले के द्वारा दिये गए आदेश की अउहेलना कर सकते हैं जिसमें उन्होंने कहा कि इस छेत में प्रतियुम्टा पैदा की अगर बड़े प्लेयर ही फाइदा उठाते रहेंगे तो छोटे छोटे सोलर प्लांट लगाने वाले व्यापारी क्या करेंगे कि उनको तो आपने डुबा दिया आप इस देश के अंदर मघरमक्ष पैदा कर रहे हैं बड़े मघरमक्ष वो छोटी मचेलियों को निगल जा रहे हैं वह उनका भी तो रोजगार है वो सकता है वो डेड़ रुपए उनिट जंता को बिज़री दे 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 आपने इतना कि दुबादा टेंडर निखाल दिया जिसमें मोनोकोल है जिसमें एक अधिकार है तो चार रुपए उनिट निपाच रुपए उनिट निकाल दे मैं समस्ता हूँ आप लोगो थोड़ा देखिए दोस्की तहां चाब से लिए आगे आगे अब आप लोगो भी डाला है